देखिए, हिंदू स्वाभिमान यात्रा हम बांग्लादेश में रहे हो रहे हिंदुओं पे अत्याचार नहीं बर्दाश्त करेगा हिंदुस्तान। जिस दिन से बांग्लादेश की घटना घटी उसी दिन से मेरे मन में था कि अब समय आ गया है हिंदुओं को एक होने करने का, हिंदुओं को एक होने का, नहीं तो ये वोट के सौदागर, जैसे पाकिस्तान में 22% हिंदू आज आधा प्रतिशत पर बच गए, हमारी बेटी मंडप पर से उठ गई, हमारे मकान दुकान ध्वस्त हो गए, हमारे पूर्वजों की भूल हुई कि बंटवारे के समय अगर टोटल मुसलमान चला गया होता पाकिस्तान तो आज हमारी ये दुर्दशा नहीं होती कि रामनवमी के जुलूस में भी हमें पत्थर खाना पड़ता, चाहे Bihar का Bihar शरीफ हो, चाहे Delhi हो, चाहे सावन के कांवड़ यात्रा में। ये दृश्य आखिर क्यों? हमने तो कभी तजिया पर एक पत्थर नहीं फेंका। हम उसी लिए संगठित हिंदू, सशक्त हिंदू, बटोगे तो कटोगे, यही संवाद करने जा रहे हैं।
लेकिन Rld ने आपके यात्रा पर सवाल उठाया और कहा है कि हिंदू मुस्लिम करके दो भाइयों को लड़वाएँगे।
कौन से भाई? 47 से कोई बता दे कि Bihar हो या देश के किसी कोने पर किसी तजिया पर हमने एक पत्थर फेंका है। आखिर मेरे दुर्गा पूजा की मूर्ति विसर्जन में, सरस्वती जी के रामनवमी में आखिर क्यों? अगर हम एकत्रित, हम तो यही कर रहे हैं, संगठित हिंदू, सशक्त हिंदू, बस मैं तो यही कह रहा हूं। देखिए, हिंदू स्वाभिमान यात्रा हम बांग्लादेश में रहे हो रहे हिंदुओं पे अत्याचार नहीं बर्दाश्त करेगा हिंदुस्तान। जिस दिन से बांग्लादेश की घटना घटी उसी दिन से मेरे मन में था कि अब समय आ गया है हिंदुओं को एक होने करने का, हिंदुओं को एक होने का, नहीं तो ये वोट के सौदागर, जैसे पाकिस्तान में 22% हिंदू आज आधा प्रतिशत पर बच गए, हमारी बेटी मंडप पर से उठ गई, हमारे मकान दुकान ध्वस्त हो गए, हमारे पूर्वजों की भूल हुई कि बंटवारे के समय अगर टोटल मुसलमान चला गया होता पाकिस्तान तो आज हमारी ये दुर्दशा नहीं होती कि रामनवमी के जुलूस में भी हमें पत्थर खाना पड़ता, चाहे Bihar का Bihar शरीफ हो, चाहे Delhi हो, चाहे सावन के कांवड़ यात्रा में। ये दृश्य आखिर क्यों? हमने तो कभी तजिया पर एक पत्थर नहीं फेंका।
हम उसी लिए संगठित हिंदू, सशक्त हिंदू, बटोगे तो कटोगे, यही संवाद करने जा रहे हैं।
लेकिन Rld ने आपके यात्रा पर सवाल उठाया और कहा है कि हिंदू मुस्लिम करके दो भाइयों को लड़वाएँगे।
कौन से भाई? सैतालीस से कोई बता दे कि Bihar हो या देश के किसी कोने पर, किसी तजिया पर हमने एक पत्थर फेंका है। आखिर मेरे दुर्गा पूजा की मूर्ति विसर्जन में, सरस्वती जी के रामनवमी में, आखिर क्यों? अगर हम एकत्रित, हम तो यही कर रहे हैं, संगठित हिंदू, सशक्त हिंदू, बस मैं तो यही कह रहा हूं।